ओम नमः शिवाय। आज मैं आपको एक ऐसी गुप्त साधना बताऊंगा जिससे कि आप अपने प्रेमी, अपने साथी की शादी रुकवा सकती हैं। देखा जाए तो शादी जैसे पवित्र बंधन को तोड़ना बहुत ही बड़ा महापाप है, लेकिन यदि आपके पति किसी गैर स्त्री के साथ संबंध बना रहे हैं और किसी और से शादी करना चाहते हैं या फिर ऐसे विचार उनके मन में उठ रहे हैं, तो ये वैताली साधना आप कर सकते हैं। ये ऐसी चमत्कारी साधना है कि पति को पता भी नहीं चलेगा कब वो आपकी तरफ उनका रुझान बढ़ गया है और ये जो शादी का विचार है ये मन से निकाल देंगे। अगर डाइवोर्स की प्रॉब्लम हो या फिर पति मनमुटाव में रहते हों या फिर किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो, अगर घर में कलेश है तो भी ये चीज़ काम करेगी। इस साधना को वैताली साधना कहते हैं। ये इतना अचूक सटीक प्रयोग है जो कि कभी खाली नहीं जाता। अगर एक बार ये सिद्ध हो गई, उसके बाद समझो कि आपके पति या आपके बॉयफ्रेंड सिर्फ आप ही के साथ रहेंगे और कहीं नहीं जाएंगे। ये ग्यारह दिन का प्रोसेस होता है और ग्यारह दिनों के बाद या ग्यारह दिनों के भीतर भीतर ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप साधना में कितना रुझान लेते हैं, कितनी डिवोशन दिखाते हैं, तो उसी प्रकार आपको रिजल्ट मिलते हैं। ग्यारह दिन के अंदर या फिर ग्यारह दिन के बाद आपके पति ज़िंदगी भर के लिए आपके हो जाएंगे इस साधना को करने के बाद। इस साधना में हम वैताली माता को अपने लिए अपने अनुकूल करते हैं ताकि वो हमारा काम कर सके। तो आपको बस करना इतना है कि ग्यारह दिनों तक इस मंत्र का जाप करना है जितना ज़्यादा हो सके। मंत्र इस प्रकार है: ओम ह्रीम क्रीम ह्रीम श्रीम दुर्मुखी करालिनी वैताली क्रीम फट। इस मंत्र की साधना कीजिए आप ग्यारह दिनों तक। ग्यारह दिनों के भीतर भीतर आपके पति चाहे कितने ही झगड़ालू क्यों ना हो, चाहे किसी स्त्री ने उनके ऊपर काला जादू कर रखा हो, तो भी ये चीज़ असर करेगी। ये एक ऐसा अचूक मंत्र है जैसे कि अगर वाण छोड़ दी गई है तो वो लगनी ही लगनी है, वो कहीं और नहीं जाएगी, सीधे आपके पति पे लगेगी। तो ये मंत्र तब किया जाता है जब सारे अस्त्र शस्त्र विफल हो जाएं। मंत्र साधना में कभी भी किसी तीसरे व्यक्ति को अपनी क्रियाओं के बारे में कभी ना बताएं, वरना उसी दिन से आपकी जितनी भी साधनाएं हैं वो विफल हो जाएंगी। मैंने ऐसा देखा है कि जो लोग हैं वो पहले ही आपको डीमोटिवेट कर देंगे अगर आप ऐसी चीज़ें किसी को बताते हो तो।
जब तक आपका काम पूरा ना हो जाए तब तक इन क्रियाओं के बारे में किसी को ना बताएं, वरना ये विफल हो जाएंगे, इनमें बिल्कुल भी रस नहीं रहेगा। इसको करना बहुत ही आसान है, बस आपको नदी के किनारे जाना है और इस मंत्र का एक हज़ार बार जाप करना है। इस मंत्र को करने की विधि है कि आपके पैर जो है वो नदी के पानी में रहने चाहिए और फिर आपको ये मंत्र बोलना है। और ये इतना प्रभावी मंत्र है कि मैं आपको बता नहीं सकता। हो सकता है कि पहले ही दिन से आपको असर दिखना शुरू हो जाए। अगर ये प्रोसेस समझने में या फिर मंत्र के उच्चारण में कोई दिक्कत हो तो मुझे कॉल कीजिएगा triple nine two eight four सोलह पच्चीस। धन्यवाद।